नमस्ते नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका नए जय Sai Baba किचन चैनल पे। ये देखिए दोस्तों, मैं एक नया डिश तैयार करने वाली हूँ। इस कटोरी से मैंने 2 कटोरी भर के सत्तू लिया। भुने हुए चने के दाल को हम सत्तू बोलते हैं दोस्तों। यहाँ मैंने 2 कटोरी उसी कटोरी से लिया। और मैं इसमें 3 बारीक कटे प्याज छोटे छोटे और अदरक और डाल लूँगी, उसमें डाल दूँगी थोड़े से 1 चम्मच अदरक। और ये 3 बड़े प्याज थे मैंने वो डाल दिया। और 4-5 हरी मिर्च काटे थे मैंने, वो ले लिया। और मैं एक नींबू लूँगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने नींबू को निचोड़ के इसका मैं जूस डाल दूँगी। और इसमें क्या पड़ेगा दोस्तों, इतना सब मैंने डाल दिया। याद रहे दोस्तों, 2 से 3 छोटे प्याज मैंने काटे थे दोस्तों। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने जूस रेडी किया। अब मैं इसमें उस जूस को, लेमन जूस होता है ना, वो मैं ऐड कर दूंगी दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। और मैं इसमें डालूंगी अजवाइन थोड़ा सा, और डालूंगी दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। और दोस्तों इसमें पड़ जाएंगे थोड़े से नमक स्वाद अनुसार, आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं अपने अनुसार। और दोस्तों मैं डालूंगी जीरा हाफ स्पून, और हाफ स्पून मैं डालूंगी काली मिर्च। और दोस्तों इन सबको मैं क्या करूंगी, और मैं ये काला काला होता है ना मंगरेल, वो भी मैंने ऐड कर दिया काला वाला। अब मैं इसे अच्छे से दोनों हाथों से मैश कर लूँगी दोस्तों। देखिए मैं एक इतना अच्छा इससे ब्रेकफास्ट बनाऊंगी दोस्तों, जिसे आप खा के ज़रूर कहेंगे कि कितनी अच्छी लग रही थी ये। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से इसका लुक आ रहा है। देखिए मैंने इसे अच्छे से दोनों हाथों से मसल के कर लिया। ज़्यादा वीडियो लॉन्ग ना हो इसलिए मैंने आपको ऐसे ही बताई। देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने गेहूं का आटा लिया, करीब उसी कटोरी से मैंने 5 कटोरी आटा लिया। और मैं देखिए दोस्तों, इसमें अच्छे से थोड़े थोड़े पानी डाल के अच्छे से मैं आटा को गूँथ लूँगी। ये गेहूं का आटा है दोस्तों। थोड़े थोड़े से पानी डाल के दोस्तों एकदम एकदम मुलायम सा मैं आटा गूँथ लूँगी। देखिए दोस्तों इस तरीके से, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। देखिए इसे मैं बहुत अच्छे से मारी। अब देखिए दोस्तों, मैंने एक इसे लोई काटी और उसमें से थोड़ा सा मैंने इस तरीके से बॉल बना लूँगी, बॉल शेप का। अब मैं इसमें क्या करूँगी, अब मैं इसमें सत्तू भरूँगी दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। देखिए मैंने इसमें ये भर दिया सत्तू।
मैं दोस्तों थोड़ा ज़्यादा ही भरती हूँ दोस्तों, ताकि मतलब खाने में समझ में आए। कुछ कुछ लोग बहुत कम डालते हैं तो वो उतना पता नहीं चलता है। देखिए दोस्तों, मैंने ऐसे कर लिया। इस तरीके से मैं शेप दूंगी गोल। और मैं इसे देखिए दोस्तों, अब मैं इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा लगा के ऐसे ऐसे चारों तरफ से मैं इसे पतला पतला अपने दोनों फिंगर की हेल्प से मैंने इसे अच्छे से चारों तरफ इस तरीके से दोस्तों मैंने मिला लिया। देखिए दोस्तों, अब मैं इसे थोड़ा सा अच्छे से थोड़े पूरी की शेप में मैं इसे बेल ली। देखिए दोस्तों, देख रहे हो आप कितना प्यारा दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे हाई फ्लेम ऑन करूँगी, तवा मेरा गर्म हो जाएगा तब तक। देखिए, ये देखिए दोस्तों, जब भी हम लोग पहली रोटी बनाए तो हम लोग को ये एक ऐसा रख देना चाहिए छोटा सा दोस्तों, और उस पर थोड़ा सा गेहूं का आटा भी उस पर थोड़ा सा मैंने छिड़क दिया। ये देखिए दोस्तों, अब मेरा हाई फ्लेम ऑन था और जब मैंने डाला तो मैंने थोड़ा सा सिक जाए इसलिए मैंने लो कर दिया। अब देखिए दोस्तों, मैं इसे पलट लूँगी जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसका कलर ऊपर से थोड़ा सा चेंज हुआ, मैंने इसे पलट लिया। अब मैं क्या करूँगी, हाई फ्लेम ऑन करूँगी दोस्तों, ताकि ये नीचे से अच्छे से पक जाए। अब मैं इसे थोड़ा सा ऊपर से ऑयल डालूंगी। देखिए दोस्तों, चारों तरफ भी डाला, थोड़ा ऊपर भी डाल दिया। अब मैं इसे अच्छे से इसकी हेल्प से अच्छे से ऊपर नीचे करूँगी। देखिए दोस्तों, ये थोड़ा थोड़ा फूल रहा है, कितना प्यारा लग रहा है दोस्तों। तो खाने में और कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। इसे हम लोग saturday के दिन खा सकते हैं, जिससे हमारे ऊपर जितने भारी से भारी ग्रह हो, संकट हो, वो सब कट जाते हैं। saturday के दिन खिचड़ी या सत्तू के ऐसे पराठे जिसे मैंने अभी बनाए हैं दोस्तों, आप लोग अपने घर में ज़रूर हर saturday को यही बनाकर खाइए। हम लोग तो दिन में यही खाते हैं और रात में वो खाते हैं। जो किसी भी शनिदेव का जो भी ग्रह रहता है वो मिट जाता है दोस्तों। देखिए कितना प्यारा कलर आया है दोस्तों। अब हम लोग इसे दही के साथ, चोखे के साथ, देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है कलर। यहाँ मैंने ले लिया दही, मीठी मीठी दही, और यहाँ पे कुछ चोखा भी मैंने ले लिया। ये एक प्यारा ब्रेकफास्ट है दोस्तों। मॉर्निंग में हम लोग ने यही बनाया था। Thanks for watch this video.